हेलो दोस्तों, माँ बेटी की अनोखी दुनिया पर आपका स्वागत है।
तो सबसे पहले क्या करना है, बेसन छान कर तैयार करना है। तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी करीब बेसन लिया है। तो देखिए एक कटोरी डाल दिया है, ये दूसरी कटोरी डाल दिया है। अब चलिए इसमें हम करीब दो से तीन टेबल स्पून सूजी डालते हैं। सूजी डालने से हमारी recipe क्रिस्पी टाइप की बनेगी। तो चलिए इसमें सूजी डाल दी है। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से छान लेना है। छन्नी से मैं इसलिए छान रही हूँ ताकि ये सब चीज़ें हैं ना, ये आपस में मिक्स हो जाएँ। तो आप लोग अगर चाहें तो इसी तरीके से भी छान सकते हैं या परात में डाल के मिक्स भी कर सकते हैं। तो चलिए हम छान कर तैयार करते हैं। आधी छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच इसमें धनिया पाउडर डालेंगे, आधी छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। अगर आपको मिर्ची कम पसंद हो तो लाल मिर्ची पाउडर स्किप भी कर सकते हैं। आधी टेबल स्पून इसमें जीरा डालेंगे और एक छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे। अजवाइन से अच्छा फ्लेवर आएगा तो आप लोग अजवाइन ज़रूर डालिएगा। आधी टेबल स्पून चिली फ्लेक्स डालेंगे। अब हम चम्मच की मदद से बीच में एक गड्ढा कर देंगे। तो इस तरीके से हमें गड्ढा कर देना है। तो अब इसमें करीब दो से तीन टेबल स्पून हम इसमें दही डालेंगे। तो ये ज़्यादा खट्टा दही नहीं है, मीठा वाला दही है। दो टेबल स्पून करीब इसमें कद्दूकस करी हुई गाजर डालेंगे। तो गाजर से अच्छा टेस्ट आएगा और हमारी recipe भी हेल्दी होगी। एक से डेढ़ टेबल स्पून हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। दो हरी मिर्ची को बारीक काट लिया है तो इनको भी डाल देंगे। एक टेबल स्पून करीब हम इसमें शिमला मिर्च डालेंगे। तो चलिए अब इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो चलिए हाथ की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जो हमने दही डाला है ना, तो बेसन में अच्छे से मिक्स होना चाहिए। तो हाथ की मदद से इस तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। अब चलिए इसका एक डो लगाकर तैयार करते हैं। तो पानी हम थोड़ा थोड़ा डालेंगे, एक साथ पानी नहीं डालना है। तो हमें सख्त आटा लगाकर तैयार करना है, सॉफ्ट आटा नहीं लगाना है। सॉफ्ट आटा लगेगा तो हमारी recipe अच्छी नहीं बनेगी। और इस recipe की खास बात यह है कि इसमें पकौड़े का भी स्वाद आने वाला है, चीले का भी टेस्ट आने वाला है। तो आप लोग पूरे वीडियो में बने रहिएगा, बहुत ही टेस्टी बनने वाली है और बिल्कुल ईजी तरीके से बनने वाली है। तो ये देखिए मैंने एक इस तरीके का डो लगाकर तैयार कर लिया है और ये वाला आटा लगाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, करीब दो मिनट में आटा लग जाता है। हाँ तो मैं थोड़ा सा ऑयल ले लेना है। अब चलिए आटे के ऊपर लगाते हैं। तो देखिए हमें इस तरीके से ऑयल लगा देना है। तो ये देखिए ऑयल लगाने से हमारा आटा इकट्ठा हो जाता है। अब हम इसको रख देंगे और करीब दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि हमारा आटा अच्छे से फूल जाए। चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो गैस पे मैंने कढ़ाई रख दी है। अब इसमें करीब आधा लीटर पानी डालेंगे। तो गैस को ऑन कर देना है हमें और पानी डालकर पानी को गर्म होने देना है। तो आप लोग चाहें तो ऐसा खुला भी छोड़ सकते हैं पानी को, लेकिन मैं ढक दूंगी तो जल्दी पानी गर्म हो जाएगा। तो 10 मिनट हो चुके हैं। तो चलिए आटे को चेक करते हैं। तो यहाँ पर हमारा आटा अच्छे से फूल चुका है। आटा अब हम इस तरीके से निकाल लेंगे और गोल बॉल बना के तैयार करेंगे। तो बॉल हमें कितनी बनाना है, जितना नींबू होता है ना उतना बना सकते हैं या उससे थोड़ा सा बड़ा भी कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमें गोल बॉल बनाकर तैयार करना है। तो इसको लोइयाँ भी बोल सकते हैं। तो ये nashta बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए आपको एक और बना के दिखाते हैं।
तो ये देखिए, इस तरीके से बना लेना है, ना ज़्यादा बड़ी ना छोटी, आप लोग अपने हिसाब से छोटी बड़ी कर भी सकते हैं। और आपको जो सब्जियाँ पसंद हो तो इस नाश्ते में सब्जियाँ डाल सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने सारी बॉल बना ली हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए कढ़ाई की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर हमारा पानी भी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब चलिए क्या करेंगे, एक छन्नी लेंगे हम। तो छन्नी ऐसी लेना है कि पानी के ऊपर रहना चाहिए छन्नी, पानी में टच नहीं होना चाहिए। तो अब हम इसमें ऑयल ग्रीस कर देंगे। तो इस तरीके से हमें ग्रीस कर देना है, हाथों से भी लगा सकते हैं, ब्रश से भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए हमने ऑयल को ग्रीस कर दिया है। अब चलिए हम इसमें ये लोइयाँ रखी थी, वो लोइयाँ रख देंगे। तो थोड़ी सी हम दूर रखेंगे इस तरीके से। तो ये देखिए कितना टेस्टी nashta अभी से दिख रहा है, आप लोग देख सकते हैं। और ये nashta बहुत हेल्दी भी होता है क्योंकि इनको हम स्टीम करते हैं। तो यहाँ पर मेरी दो लोइयाँ छन्नी से ज़्यादा हो रही थी तो मैंने इसको साइडों में रख दिया है ताकि ये भी साथ में अच्छे से पक जाएँ। तो अब चलिए हम इनको ढक देंगे और करीब पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही मीडियम आंच पे पकने देंगे। तो ये जो छेद होता है ना, ये भी हमें बंद करना है ताकि हमारा nashta जल्दी से पक के तैयार हो जाए। तो थोड़ा सा पेपर लेंगे, इसमें लगा देंगे ताकि अंदर की गैस बाहर नहीं निकले। तो चलिए पंद्रह मिनट बाद आपसे मिलते हैं। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, तो चलिए चेक करते हैं नाश्ते को। तो ये देखिए हमारा nashta अच्छे से स्टीम हो चुका है और ये हल्का सा फूल चुका है। आप लोग देख सकते हैं लोइयां बड़ी बड़ी हो गई हैं। ये वाले नाश्ते को आप रात में भी बना के रख सकते हैं कि आप लोग बना के और इसको स्टीम करके रख दीजिएगा और फ्रिज में रख दीजिएगा और सुबह इनको ऑयल में तल दीजिएगा। तो ये जल्दी nashta बन के तैयार हो जाएगा, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, एक प्लेट में ऑयल लगा लेंगे और इनको निकाल कर रखेंगे प्लेट में ताकि इनके ऊपर जो पानी वगैरह रहता है ना तो ये सूख जाए। चलिए जब तक हमारा नाश्ते का पानी सूख रहा है तब तक गैस की तरफ चलते हैं। तो गैस पे मैंने पैन रख दिया है, अब इसमें ऑयल डाल देंगे। तो ऑयल आप लोग अपने हिसाब से डाल सकते हैं, मैंने थोड़ा सा ही ऑयल डाला है क्योंकि हमें सेलो फ्राई करना है। अगर आप लोग चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा ऑयल गर्म हो चुका है, nashta को हम इसमें डाल देते हैं। तो गैस को हमें मीडियम रखना है, हाई नहीं करना है ना लो करना है। नाश्ते को थोड़ा सा हम फ्राई कर लेते हैं ना तो इनका टेस्ट डबल हो जाता है। तो आप लोग चाहें तो ऐसे ही स्टीम करके भी खा सकते हैं और इनको आप लोग फ्राई भी कर सकते हैं। तो फ्राई करने में थोड़ा सा टेस्ट और अच्छा आता है, तो आप लोग ज़रूर इसी तरीके से कीजिएगा। तो दो से तीन मिनट मैंने पका लिया था नाश्ते को, अब इसको पलट देंगे। तो ये देखिए नीचे से हमारा nashta सिकने लगा है। nashta को अच्छा गोल्डन ब्राउन सेक के तैयार करेंगे। मेरे घर में ये nashta बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है और मेरे बच्चे भी अच्छे से खाते हैं। मैं तो रात में बना के रख देती हूँ और सुबह बच्चों को इस तरीके से फ्राई कर देती हूँ। तो nashta भी बन जाता है और ज़्यादा टाइम भी वेस्ट नहीं होता है, बच्चों को टेस्टी भी लगता है। तो यहाँ पर देखिए हमने नाश्ते को अच्छे से सेंक लिया है। अब चलिए इसको निकाल लेते हैं। तो ये देखिए गोल्डन ब्राउन सेक के तैयार है। तो एक प्लेट में निकाल के रखते जाएंगे।
तो यहाँ पर देखिए नाश्ते को मैंने सर्व कर लिया है और मैंने दही की चटनी के साथ सर्व किया है। तो आपको इस चटनी की recipe चाहिए हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। और बहुत ही टेस्टी nashta बनता है, आप लोग टमाटो सॉस के साथ भी रख सकते हैं और हरी चटनी भी बनाकर रख सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी nashta बनता है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। बच्चे आपके समझ ही नहीं पाएंगे कि ये किस चीज़ का nashta बनाया है, ये इतना टेस्टी बनता है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए।